हेलो फ्रेंड्स, आज हम कन्वर्सन सीखेंगे, ठीक है। ये हमारा आज का टॉपिक है। अब हम कन्वर्जन क्या सीखेंगे कि किलोग्राम को ग्राम में कैसे चेंज करेंगे हम, मीटर को जो है वो centimeter में चेंज कैसे करेंगे, किलो, किलो लीटर को हम लीटर में कैसे चेंज करेंगे। इस तरीके के कन्वर्जन जो है वो आज हम देखेंगे, क्योंकि हमारा जो है अगली एक्सरसाइज है एक्सरसाइज 1.5, उसका बेस है ये, ठीक है। तो हम देखते हैं 1 किलोग्राम जो है उसमें कितने ग्राम होते हैं, उसमें 1000 ग्राम होते हैं। कितने ग्राम होते हैं? 1000 ग्राम होते हैं। तो अगर बच्चों मैं ये बोलूं कि 5 किलोग्राम में कितने ग्राम होंगे तो हम कैसे निकालेंगे, तो 5 की हम मल्टीप्लाई कर देंगे 1000 ग्राम से, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, किलोग्राम से ग्राम हो गया। अब इसके बाद सवाल ये आता है कि अगर हमें कोई चीज़ ग्राम में दी हुई तो हम किलोग्राम में कैसे कन्वर्ट करेंगे उसको, आता है आपको ये? तो हम ये चीज़ देखेंगे अभी। मान लो हमें जो है वो 435 यानी 435 ग्राम दिया हुआ है और ये बोल दिया जाए कि इसको kg में कन्वर्ट करो, तो हम अब कैसे करेंगे वो? तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम जो है 1 ग्राम कितने किलोग्राम के इक्वल होता है, अब हम यहाँ पे क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे 1 बाय थाउजेंड के जी, ठीक है। क्या है, 1000 से, देखो यहाँ पे 1000 से मल्टीप्लाई करी थी ना हमने किलोग्राम से ग्राम में कन्वर्ट करते हुए। अब अगर हम ग्राम से किलोग्राम में कन्वर्ट करेंगे ना तो हमें क्या करना है यहाँ पर, डिवाइड, ठीक है। तो हम लिख लेंगे कि जब हम ग्राम से किलोग्राम में कन्वर्ट करते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है, डिवाइड, ठीक है। और अगर किलोग्राम से ग्राम में कन्वर्ट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई, ठीक है। तो अब हमारा ये सवाल था कि 435 ग्राम को किलोग्राम में कैसे लिखेंगे, तो हम क्या करेंगे, 435 ग्राम को किलोग्राम में लिखने के लिए क्या करेंगे, हम 435 को 1000 से डिवाइड कर देंगे। ये हमारे पास क्या आ गया, किलोग्राम। अब यहाँ पर क्या आंसर आएगा, ये देखो, ये कितनी ज़ीरो है, 1 2 3, 3 डिजिट ऊपर छोड़ के हम क्या लगा देंगे, एक पॉइंट लगा देंगे। आपने सीखा होगा छोटी क्लासेस में डेसिमल वाले चैप्टर में, ठीक है। यहाँ पर हम क्या लगा देंगे, पॉइंट और आगे ज़ीरो, तो ये कितने किलोग्राम हो गया, 0.435। पॉइंट के बाद हम कभी भी 100 या ऐसे नहीं बोलते, हम क्या बोलेंगे, सिंपल 0.435 kg, ठीक है। हम इसको 100 या 1000 में काउंट नहीं करते हैं बिल्कुल भी। तो अब आपको पता चल गया ना, kg से ग्राम में चेंज, ग्राम से किलोग्राम में चेंज करना है तो हमें डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर किलोग्राम से ग्राम में चेंज करना पड़ेगा तो हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। नेक्स्ट कन्वर्जन आता है हमारा मीटर से centimeter में, तो अब हम इसको देखते हैं।
ये देखो, वन मीटर जो है वो किसके इक्वल होता है? हंड्रेड centimeter, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ कि थ्री मीटर किसके इक्वल होएगा, तो हम क्या करेंगे, थ्री मल्टीप्लाई हंड्रेड centimeter कर देंगे। कितना आंसर आ जाएगा? थ्री हंड्रेड centimeter, ठीक है। उसके बाद अगर हम, हमें ये बोल दिया जाए कि three point six seven metre को चेंज करो centimeter में, तो हम क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले जो पॉइंट होता है ना, ये पॉइंट, हम इस पॉइंट को हटाएंगे। इसको हटाने के लिए हम क्या करेंगे, पॉइंट के नाम के पॉइंट की जगह हम नीचे लगाएंगे वन, और इसके बाद जितने डिजिट होते हैं उतनी हम लगा देंगे नीचे ज़ीरो। तो दो डिजिट है हमारे पास, दो ज़ीरो लगा दी। अब हमें क्या पता है कि हमें मल्टीप्लाई करना होता है हंड्रेड से, क्योंकि हम centimeter में चेंज करते हैं तो हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। ये ज़ीरो से हम ज़ीरो कैंसिल कर देंगे क्योंकि डिवाइड में है। तो हमारे पास क्या आंसर बच गया यहाँ पे, थ्री सिक्स सेवन, यानी कि थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन centimetre, ठीक है। अब ये सवाल है कि अगर हमें centimeter दिया हो और हमें मीटर में चेंज करना होगा तो हम क्या करेंगे, ठीक है। तो सेम जैसे हमने ग्राम से किलोग्राम को चेंज करने में हमने क्या किया था, डिवाइड किया था, वैसे ही हम जो है वो centimeter को जितने से मल्टीप्लाई किया था उतने से ही डिवाइड कर देंगे। ये हमारे पास क्या हो गया, one centimetre hundred divide, one divide by hundred metre, ठीक है। हम इसको हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। अब हमें ये बोल दिया जाए कि four hundred sixty nine centimetre को चेंज करो मीटर में, तो हम कैसे करेंगे, four hundred sixty nine divide by, किससे डिवाइड करना हमें, हंड्रेड से। फिर वही दो दो ज़ीरो है तो दो डिजिट छोड़ के हम क्या लगा देंगे, पॉइंट, दो डिजिट से पहले पॉइंट लगा देंगे और फोर एज इट इज़. ये हमारा किस में चेंज हो गया, मीटर में, ठीक है। तो इस तरह से हमें क्या करना पड़ेगा, जब हमें कोई चीज़ मीटर से कन्वर्ट करनी है centimeter में, तो क्या कर देंगे हम वहाँ पर मल्टीप्लाई, ठीक है। और जब हमें centimeter से कोई चीज़ मीटर में कन्वर्ट करनी तो हम क्या कर देंगे वहाँ सिंपल डिवाइड, ठीक है। और इस तरीके से हमारा जो है ये मीटर centimeter वाला भी कंप्लीट हो गया। अब आपको पता चल गया ना कि हम मीटर को जो है वो centimeter में चेंज करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे और centimeter को मीटर में चेंज करने के लिए हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। अब हमारे पास आता है लीटर वाला, तो सेम यही है, वन किलो लीटर किसके इक्वल होता है, थाउजेंड लीटर के इक्वल होता है, ठीक है। तो अगर हमें जो है वो टू किलो लीटर को लीटर में चेंज करना तो हम क्या करेंगे, टू की मल्टीप्लाई कर देंगे सिंपली थाउजेंड से, कितना हो गया हमारे पास टू थाउजेंड लीटर, ठीक है। और अगर हमें डिवाइड करना हो तो आपको पता ही चल गया कि हमें क्या करना है। तो अगर हमें वन लीटर को डिवाइड किलो लीटर में चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे थाउजेंड से, ये हो गया हमारे पास किलो लीटर, ठीक है। अगर मैं बोलूँ four hundred thirty six litre को चेंज करो किलो लीटर में, तो हम क्या करेंगे, फोर हंड्रेड थर्टी सिक्स को डिवाइड कर देंगे थाउजेंड से, ये क्या आ गया हमारे पास किलो लीटर। अभी देखो थ्री ज़ीरो यानी थ्री डिजिट से पहले हम क्या करेंगे, पॉइंट लगा देंगे और उसके पहले ज़ीरो। ये क्या हो गया हमारे पास? किलोलीटर। ठीक है, तो इसका मतलब हमने क्या कंक्लूजन निकाला कि किलोलीटर को लीटर में चेंज करते हुए हम क्या करेंगे? मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, मल्टीप्लाई किससे? थाउजेंड से। और जब लीटर को जो है वो किलोलीटर में चेंज करना हो तो हम क्या कर देंगे? डिवाइड बाय थाउजेंड। ठीक है, जिससे मल्टीप्लाई होगी ना उसी से डिवाइड होता है इन क्वेश्चंस में। ठीक है, अब हमारे पास आता है मीटर का। तो वन kilometre में जो है वो कितने मीटर होते हैं? थाउजेंड मीटर। ठीक है, तो अगर हमें बोला जाए कि सिक्स kilometre को चेंज करो मीटर में तो हम क्या करेंगे? सिक्स की मल्टीप्लाई कर देंगे थाउजेंड के साथ। ठीक है, अब ये देखो सिक्स की मल्टीप्लाई थाउजेंड से करेंगे तो जीरो हम एज इट इज़ लिख देते हैं। ये हो गया हमारे पास मीटर में चेंज। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, अगर हमें वन kilometre को चेंज करना है मीटर में तो हम क्या कर देंगे? सिंपल मल्टीप्लाई, है ना। और सेम हमारे पास क्या होता है कि अगर हमें मीटर से कोई चीज़ kilometre में चेंज करनी तो हम क्या कर देंगे? डिवाइड कर देंगे। किससे डिवाइड कर देंगे? वही थाउजेंड से। ठीक है, तो अगर हमारे पास दे रखा है सिक्स हंड्रेड फिफ्टी थ्री metre और इसको बोल दिया जाए kilometre में चेंज करने के लिए तो हम क्या करेंगे? सिंपल हम क्या करेंगे? डिवाइड करेंगे। तो हम क्या करेंगे? सिक्स थर्टी फाइव को, सॉरी सिक्स फिफ्टी थ्री को डिवाइड कर देंगे किससे? थाउजेंड से, क्योंकि हमें पता है हमने मल्टीप्लाई किससे की थी? थाउजेंड से, तो डिवाइड भी हम किससे करेंगे? थाउजेंड से। तो आंसर क्या आ गया? थ्री डिजिट छोड़ के हमें क्या है पर पॉइंट लगाना, point six five three kilometre. ठीक है, ये हमारे पास क्या आ गया आंसर। तो आज हमने कन्वर्जन सीख लिया है, अब हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे हमारी एक्सरसाइज वन पॉइंट फाइव। तब तक के लिए बाय।